नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 9 July 2020 और स्वागत है आपका Prelim Booster News Discussion में। सबसे पहले important article golden bird wing के बारे में है। ये क्या है? ये देखो एक तितली है जिसे इंडिया में 88 साल बाद यानी 88 इयर्स के बाद फिर से रीडिस्कवर किया गया है एज ए लार्जेस्ट बटरफ्लाई। हम इंफॉर्मेशन डिस्कस करें गोल्डन बर्ड विंग के बारे में। फीमेल गोल्डन बर्ड विंग को रिकॉर्ड किया गया था उत्तराखंड के दीदीहाट में और largest male golden bird wing को रिकॉर्ड किया गया था शिलोंग के वंखार बटरफ्लाई म्यूजियम में। ये देखो गोल्डन बर्ड विंग इंडिया की लार्जेस्ट बटरफ्लाई है। विंग स्पैन है एक सौ चौरानवे एम एम। विंग स्पैन का क्या मतलब होता है? जब देखो कोई पक्षी अपने पंख इस प्रकार से पूरा फैला लेता है तो दोनों फैले हुए पंखों के बीच डिस्टेंस कितना होता है, इसे विंग स्पैन कहा जाता है। तो विंग स्पैन के हिसाब से देखें गोल्डन बर्ड विंग इंडिया का सबसे लार्जेस्ट बटरफ्लाई है। और स्मॉलेस्ट कौन सा है? स्मॉलेस्ट है क्वेकर, इसका विंग स्पैन सिर्फ 18 एम एम है। वैसे देखो अभी तक इंडिया की लार्जेस्ट बटरफ्लाई माना जाता था साउदर्न बर्ड विंग को। इसको रिकॉर्ड किया गया था 1932 में ब्रिगेडियर इवांस के द्वारा। एक इंटरेस्टिंग चीज यहां पर देखो, जो फीमेल साउदर्न बर्ड विंग होती है इनका साइज छोटा होता है फीमेल गोल्डन बर्ड विंग से। फीमेल गोल्डन बर्ड विंग का साइज होता है 194 एम एम, जबकि फीमेल साउदर्न बर्ड विंग का साइज होता है 190 एम एम, जबकि मेल गोल्डन बर्ड विंग का साइज काफी छोटा होता है 106 एम एम। लास्ट में दूसरी बटरफ्लाइज जो पिछले कुछ दिनों में न्यूज में थी उनके बारे में भी हम जान लेते हैं। हाल ही में केरला ने मालाबार बैंडेड पीकॉक या फिर बुद्धा मयूरी को अपनी स्टेट बटरफ्लाई डिक्लेयर किया और एक डेडिकेटेड पार्क भी इस्टेब्लिश किया गया है, बटरफ्लाई पार्क, कहां पर? कोची में। इसके बाद योमेन, तमिलनाडु ने इसे अपनी स्टेट बटरफ्लाई डिक्लेयर किया, योमेन। और उसके बाद महाराष्ट्र की स्टेट बटरफ्लाई है ब्लू मोरमोन, उत्तराखंड की कॉमन पीकॉक, कर्नाटक की साउदर्न बर्ड विंग्स। देखो यूपीएससी सिर्फ उन्हीं पे फोकस करेगी जो न्यूज़ में है। ऐसे यूपीएससी रैंडमली कुछ भी नहीं पूछ लेगी कि हरियाणा की स्टेट बटरफ्लाई कौन सी है या फिर पंजाब की स्टेट बटरफ्लाई कौन सी है। जो न्यूज़ में होंगी उन्हीं पर यूपीएससी का फोकस होगा। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट हमारा आर्टिकल हिमाचल प्रदेश से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? हिमाचल प्रदेश देखो पहला देश का ऐसा राज्य बन गया है जहां पर अब 100% एलपीजी कनेक्शंस हैं। वैसे तो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम थी प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, जिसमें रूरल एरियाज की महिलाओं को free of cost LPG connection दिया जाता है।
सेंटर की इस स्कीम के बावजूद कुछ लोग छुटे हुए थे, वो अभी भी एलपीजी कनेक्शन का इस्तेमाल नहीं कर रहे थे। तो स्टेट गवर्नमेंट ने अपनी स्कीम चला दी, हिमाचल गृहिणी सुविधा योजना। इस योजना ने बचे हुए लोगों को भी कवर किया, अब वो भी एलपीजी कनेक्शन का इस्तेमाल कर रहे हैं। स्टेट में अब सभी फैमिलीज एलपीजी कनेक्शन का इस्तेमाल कर रही हैं। हिमाचल प्रदेश देश का पहला ऐसा राज्य बना है। चलते हैं आगे। हमारा next article global real estate transparency index के बारे में है। ये देखो, इंडेक्स इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है क्योंकि ये एक प्राइवेट कंपनी के द्वारा रिलीज किया जाता है जिसका नाम है J L L and LaSalle. ये एक global real estate services company है। देखो, अगर कोई इंडेक्स या फिर रिपोर्ट गवर्नमेंट के द्वारा रिलीज की जाती है या किसी इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा रिलीज की जाती है, for example UN, IMF, World Economic Forum, वो इंडेक्सेस ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। बेसिक जानकारी डिस्कस करें इस इंडेक्स के बारे में। टोटल निन्यानवे देशों को रैंकिंग दी गई है इस इंडेक्स में और 163 सिटीज़ को रैंकिंग दी गई है। कौन से पैरामीटर्स के आधार पर? Investment performance, market fundamentals, governance of listed vehicles, regulatory and legal environment, transaction process and sustainability. देखो, विभिन्न देशों की या फिर विभिन्न सिटीज़ की रियल एस्टेट मार्केट में कितनी ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी है, इस आधार पर विभिन्न देशों को रैंकिंग दी गई है इस इंडेक्स में, इन सब पैरामीटर्स के आधार पर। टॉप रैंकर्स की बात करें, यूके को टॉप स्थान प्राप्त हुआ है, उसके बाद यूएसए को, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया को। इंडिया को चौंतीसवां स्थान मिला है इस इंडेक्स में। 2018 में, यानी दो साल पहले इंडिया का स्थान पैंतीसवां था। इतना इंपॉर्टेंट इंडेक्स नहीं है। चलते हैं आगे। अगला हमारा आर्टिकल इडलिब के बारे में है। यह मैपिंग के लिहाज से इंपॉर्टेंट है। इडलिब में देखो अभी लड़ाई चल रही है। यहां पर कुछ एरिया में जो यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनका कब्जा है और सीरिया की सरकार फिर से कोशिश कर रही है कि यह इस सिटी को अपने कंट्रोल में लिया जाए। इसी चक्कर में सीरियन और रशियन प्लेन्स ने बमबारी की इस इडलिब सिटी के ऊपर और बहुत सारे सिविलियंस को नुकसान पहुंचा। उसी से संबंधित यह न्यूज़ है। काफ़ी बार यूपीएससी इस प्रकार के क्वेश्चन पूछ लेती हैं, जैसे स्वात वैली सामने दिया होता है ईरान, गलवान घाटी अरुणाचल प्रदेश, इस प्रकार से मैच द फॉलोइंग यूपीएससी करवा लेती है। तो इडलिब की लोकेशन आप देख लीजिए, टर्की के साथ बॉर्डर लगता है इडलिब का और वैसे सीरिया की सिटी है। चलते हैं आगे। नेक्स्ट हमारा आर्टिकल फिर से एक मैपिंग लोकेशन से संबंधित है। नतांज की लोकेशन आप देख लीजिए। यहाँ पर ईरान की यूरेनियम इनरिचमेंट की सेंट्रल फैसिलिटी है।
इसके आसपास करास माउंटेन्स हैं। अभी क्या हुआ, क्यों न्यूज़ में है नतांज? देखो ये जो ईरान की नतांज न्यूक्लियर इनरिचमेंट फैसिलिटी है, इसकी एक इमारत में आग लग गई। इसको ईरान की first pilot fuel enrichment plant के नाम से भी जाना जाता है। जब 2015 में न्यूक्लियर डील साइन हुई थी, एक तरफ ईरान और दूसरी तरफ P five plus one countries के बीच, तो ये डिसाइड हुआ था आई ए ई ए यानी इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी इस साइट को इंस्पेक्ट करेगी। बट अभी तो देखो ये डील कोलैप्स कर गई है क्योंकि यूएसए 2018 में इस डील से बाहर आ गया। उसके बाद ईरान ने भी धमकी दी कि अब हम इनरिचमेंट स्टार्ट करेंगे, जो लिमिट थी डील के अंदर उसको हम ब्रीच करेंगे। और ऐसी भी खबरें निकल के आई कि ईरान अब आई ए ई ए की टीम्स को अलाउ नहीं कर रहा है कुछ साइट्स पर विजिट करने के लिए। तो नतांज के बारे में हमने आर्टिकल डिस्कस किया, चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल काटसा एक्ट से संबंधित है, यानी countering America's adversaries through sanctions act. ये देखो यूएसए का एक्ट है। यूएसए का इस एक्ट का मकसद ये है, यूएसए के जो एनिमी कंट्रीज हैं, दुश्मन देश, for example Russia, North Korea, Iran, इन देशों के अगेंस्ट सैंक्शंस लगाना। ना सिर्फ इन देशों के अगेंस्ट बल्कि अगर कोई देश इन देशों की कंपनीज के साथ ट्रेड करना जारी रखता है तो उनके खिलाफ भी सैंक्शंस लगाना। अब देखो दिक्कत ये है, हम रशिया से S four hundred missile defence system purchase कर रहे हैं, तो यूएसए ने अपने अलाई कंट्रीज इंक्लूडिंग इंडिया को ये बोला है कि आप रशिया के साथ, रशिया की ऑयल कंपनीज के साथ या फिर डिफेंस कंपनीज के साथ ट्रांजैक्शंस करना बंद कीजिए। तो इंडिया के ऊपर दबाव है, एक तरफ हमें S four hundred missile defence system की आवश्यकता है क्योंकि चाइना के साथ हमारी टेंशंस चल रही हैं, और दूसरा देखो ना भी चल रही होती तो यूएसए के दबाव में आके अगर हम रशिया से S four hundred missile defence system नहीं परचेज करते तो इससे इंडिया और रशिया रिलेशंस के खराब होने का खतरा बना रहता। यूएसए ने पहले भी दबाव डाला था, लेकिन यूएसए के दबाव को इग्नोर करते हुए हमने रशिया के साथ ये डील साइन की और अब एक बार फिर से यूएसए ने हमें बोला है कि रशिया के साथ आप ट्रांजैक्शंस करना बंद कीजिए। तो इंडिया की फॉरेन पॉलिसी के सामने एक चैलेंज है, बैलेंस इस्टेब्लिश किया जाए एक तरफ यूएसए दूसरी तरफ रशिया के बीच। चलते हैं आगे। इसके बाद आज के डिस्कशन का लास्ट आर्टिकल मार्मोट्स के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में देखो कुछ खबरें निकल के आई मंगोलिया, चाइना, फार ईस्ट रशिया में ब्यूबोनिक प्लेग के आउटब्रेक की, और खबरें ये निकल के आई कि टारबागन मार्मोट की वजह से ये ब्यूबोनिक प्लेग फैला है। पहले हम मार्मोट के बारे में डिस्कस करते हैं।
मार्मोट देखो गिलहरी की फैमिली से संबंध रखता है और रोडेंशिया ऑर्डर में आते हैं। कोल्ड इन्वायरमेंट में सर्वाइव करने के लिए सूटेबल हैं मार्मोट्स। इनके कान पर फर होता है और बॉडी के दूसरे हिस्से पर भी फर होता है, जैसे आप देख सकते हो। बाकी तो देखो ऐसी चीज़ें हैं जिन पर क्वेश्चन नहीं बनता, जैसे टांगें छोटी-छोटी होती हैं और जो पंजे होते हैं वो काफ़ी स्ट्रोंग होते हैं खुदाई करने के लिए। दिन के समय ये एक्टिव रहते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें, मार्मोट्स जो हैं यूरोप, एशिया, नॉर्थ अमेरिका इन कॉन्टिनेंट्स में मिलते हैं। साउथ एशिया होम है हिमालयन मार्मोट का और लॉन्ग टेल्ड मार्मोट का। ये दोनों आयुशियन की रेड लिस्ट में लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में आती हैं। और जैसा हमने डिस्कस किया, ये जो टारबागन या फिर मंगोलियन मार्मोट है, ये मंगोलिया, चाइना और रशिया के कुछ पार्ट्स में मिलती हैं। इनकी इंपॉर्टेंस की बात करें, जब देखो ये खुदाई करते हैं तो थोड़ी सी खुदाई करने की वजह से हवा आ जाती है सोइल में, इसकी वजह से सोइल में न्यूट्रिएंट्स का सर्कुलेशन बढ़ जाता है और प्लांट आसानी से ग्रो कर पाते हैं। थ्रेट्स की बात करें, इनका शिकार किया जाता है मीट के लिए और इनकी बॉडी पर जो फर होता है इनके लिए इनका कपड़ों में इस्तेमाल किया जाता है। एक सेकेंड, तो यह ये हमने बेसिक इंफॉर्मेशन डिस्कस की मार्मोट्स के बारे में। अब प्लेग के बारे में हम बेसिक जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। देखो प्लेग एक ऐसा डिजीज है जो बैक्टीरिया येर्सिनिया पेस्टिस की वजह से होता है और मेनली देखो ये रोडेंट्स में होता है। रोडेंट्स जैसे चूहे, गिलहरी, ये जो रोडेंट्स कैटेगरी में आने वाले एनिमल्स हैं उनमें ज़्यादा होता है। स्प्रेड की बात करें तो इन्फेक्टेड एनिमल्स या फिर जो इंसेक्ट्स होते हैं उनसे ये ह्यूमन बींग्स में ट्रांसमिट हो सकता है। इसके बाद प्लेग के बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन। प्लेग देखो तीन टाइप का होता है। बॉडी का कौन सा जो अंग है वो इन्फेक्ट होता है उसके बेस पे प्लेग को तीन टाइप्स में आप डिवाइड कर सकते हो। सबसे पहले है ब्यूबोनिक प्लेग। ये देखो पर्सन के लिम्फेटिक सिस्टम को इन्फेक्ट करता है, जिसकी वजह से लिम्फ नोड्स में जलन होती है। अगर ट्रीटमेंट ना हो तो ये जो ब्यूबोनिक प्लेग है या तो न्यूमोनिक प्लेग में बदल सकता है या फिर सिप्टिसेमिक प्लेग प्लेग में बदल सकता है। ब्यूबोनिक प्लेग अगर होता है तो सिम्टम्स इस प्रकार के होते हैं: बुखार, ठंड लगना, वीकनेस और सर दर्द। इसके बाद बात करते हैं न्यूमोनिक प्लेग की। अगर देखो बैक्टीरिया, कौन सा बैक्टीरिया बताइए? बैक्टीरिया येर्सिनिया पेस्टिस। अगर देखो ये बैक्टीरिया लंग्स को इन्फेक्ट करता है तो इससे न्यूमोनिक प्लेग होता है और इस प्लेग में ये जो प्लेग है वो ह्यूमन टू ह्यूमन भी ट्रांसमिट होता है। सिम्टम्स की बात करें, चेस्ट पेन, फीवर, खांसी और ये हाईली कंटाजियस है।
अगर देखो ए इस प्लेग से इन्फेक्टेड है, बी यहाँ पे खड़ा है, ए पर्सन छींकता है तो ट्रांसमिशन का खतरा काफ़ी ज़्यादा है, ये हाईली कंटाजियस प्लेग है। उसके बाद तीसरे नंबर पे है सेप्टिसेमिक प्लेग। अगर देखो बैक्टीरिया ब्लड स्ट्रीम में एंटर कर जाता है और वहां पे अपनी संख्या को डबल करना और इंक्रीज करना स्टार्ट कर देता है तो मतलब ये सेप्टिसेमिक प्लेग है। और देखो अगर न्यूमोनिक और ब्यूबोनिक प्लेग का इलाज नहीं होता है समय पे, मतलब इनका ट्रीटमेंट नहीं किया जाता है, तो फिर वो प्लेग सेप्टिसेमिक प्लेग में कन्वर्ट हो जाता है। और अगर कोई पर्सन सेप्टिसेमिक प्लेग से इन्फेक्ट हुआ है तो वो नोटिस कर सकता है स्किन का कलर ब्लैक हो जाता है। तो इस प्रकार से हमने प्लेग के बारे में जानकारी डिस्कस की और मार्मोट्स के बारे में बेसिक जानकारी डिस्कस की। हमारी आज की डिस्कशन में बस इतना ही है। अब लास्ट में जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं आज हमने क्या-क्या डिस्कस किया। सबसे पहले काटसा एक्ट, ये देखो कुछ देशों के अगेंस्ट पुनिटिव मेजर्स लेने के लिए है और उनके नाम इस प्रकार से हैं Iran, Cuba, China, Russia, North Korea. गलत स्टेटमेंट्स, तीन देशों के अगेंस्ट पुनिटिव मेजर्स लेने के लिए हैं जिनका नाम है ईरान, दूसरे नंबर पर रशिया और तीसरे नंबर पर नॉर्थ कोरिया। चाइना, क्यूबा इन देशों का नाम नहीं है इस लिस्ट में। इंडिया की लार्जेस्ट बटरफ्लाई क्या गोल्डन बर्ड विंग है? बिल्कुल सही। फीमेल का साइज बड़ा होता है, हालांकि मेल का साइज छोटा होता है साउदर्न बर्ड विंग से। नेक्स्ट, केरला पहला ऐसा राज्य है जहां पे 100% हाउस होल्ड्स एलपीजी कनेक्शन का इस्तेमाल करते हैं? नहीं, हिमाचल प्रदेश ऐसा पहला राज्य है। इडलिब क्या सीरिया की एक सिटी है जिसका बॉर्डर इराक के साथ लगता है? गलत, टर्की के साथ बॉर्डर लगता है, इराक के साथ नहीं लगता। आप मैप चाहो तो फिर से देख सकते हो। ये नतांज है और ये है इडलिब। टर्की के साथ बॉर्डर लगता है, इराक के साथ नहीं लगता। लास्ट में मार्मोट्स, क्या कोल्ड इन्वायरमेंट में सर्वाइव करने के लिए ये सूटेबल हैं? बिल्कुल ठीक। तो ये स्टेटमेंट सही है। ये स्टेटमेंट गलत है, फॉल्स है, क्योंकि बॉर्डर इराक के साथ लगता नहीं है। ये स्टेटमेंट सही है और ये ऊपर वाली स्टेटमेंट गलत है। टर्की के साथ बॉर्डर लगता है, इराक के साथ नहीं लगता है, तो ये स्टेटमेंट फॉल्स हो गई। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.